सब भाई और बेहनों को प्रभु इशु के नाम में जै मसी की आज प्रभु ने हमको एक मौका और दिया जब हम इस तरह से एकतरित होकर प्रभु के वचन का ध्यान कर सकें उसके लिए मैं प्रभु का आभारी हूँ जो भाई पहली बार आएं हैं हम इस संगती में हम सब लोग उनका हार दिक स्वागत करते हैं आज हम प्रभु के वचन से रूमियों की पत्री उसके तेरहुए अध्याय का ध्यान करेंगे पिछले हफ़ते हमने बारुए अध्याय का ध्यान किया था जिसमें हमने ये देखा था कि प्रभु ईशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहन करने के बाद आत्मिक जीवन में हम सिर्फ एक नया जीवन पाए हुए शिशुओं के समान है और जिस तरह से एक शिशु को आ आई ई से लेकर सीधे खड़े होने और उसके बाद संसार में जब वो शिशु प्रवेश करता है और जब भलाई और बुराई दोनों उसको एक साथ आकरशित करती है तो बुराई को छोड़ कर भलाई के पीछे जाना चाहिए यह हम अपने शिशु को सिखाते हैं और अपने बच्चों से यह उम्मीद करते हैं कि वे जीवन में सिर्फ सही रीती से कारे करेंगे या सही रीती का कारे करेंगे रोमियों की पत्री बारवाद दियाए हमको यह बताता है कि आत्मिक जीवन भी ऐसा ही है जिसने भी आत्मिक जीवन में जन्म लिया है उससे प्रभू ये उम्मीद करते हैं कि वो अपने जीवन में एक आत्मिक शिशु के समान धीरे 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 उन्नती करेगा और एक ऐसा समय आएगा जब उसके सामने आत्मिक रूप से जब चालेंज आता है भलाई और बुराई तब वो प्रभू के प्रती अपने समर्पेंट के कारेंट भलाई को चुनेगा आज तेरहे अध्याय में हमें एक ऐसे विशे का अध्यान करने जा रहे हैं जो आप में से बहुत सारे लोगों को ताज्यूप से भर देगा मैं एक वास्तविक घटना सुना कर इस अध्याय के अध्यायन को आरम करना चाहता हूँ आप सब लोग जानते हैं कि मैं प्रभू की सेवा में आने से पहले टीचिंग जॉब में था और सबसे आखर में मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता था लेकिन मैंने अपना अध्यापन यूनिवर्सिटी से नहीं एक स्कूल से आरम भी किया वह स्कूल जिसमें पहली से ग्यारवी तक मेरी पढ़ाई हुई थी उस समय सरफ ग्यारा क्लास हुआ करता था मधिप्रदेश में MSC पास करने के बाद मैं वापस उसी स्कूल में गया और वहाँ पर अध्यापक हो गया और वहाँ पर मेरी देख रेख में एक नया सेक्शन स्कूल ने शुरू किया जिसका नाम था नवांकुर बाकी पहली से वहाँ पर क्लास थे लेकिन नवांकुर की विशेष्टा ये थी कि बहुत ही उम्दा ट्रेनिंग प्रात किये हुए ध्यापक लोग आध्युनिक मनो विज्ञान के आधार पर बच्चों को क्लास वगरा लेते थे और अंग्रेजी माध्यम में था क्रमशा मेरे स्वयम के दोनों बच्चे भी नवांकुर में ही पड़े नवांकुर में वो इतना पॉपिलर हो गया कि यदि पचास सीट थे तो पाँछेजार लोग तक अप्लाई करते थे एक बार की बात है जब नवांकुर के लिए फॉर्म्स पहले जाचे जाते हैं फुर उनको बताया जाता है कि इंटर्वियू के लिए आप आ सकते हैं या नहीं आ सकते तो जाचते जाचते देखा कि एक ब्यक्ती के बच्चे की डेट अब बर्थ सही नहीं है सही नहीं से मेरा मतलब है एड्मिशन के लिए ये नियम था कि पिछले साल या उससे तीन साल पहले एप्रिल इकतीस से पहले का जन्म होना चाहिए इस बच्चे की डेट अब बर्थ हमने देखी तो वो एप्रिल इकतीस के बाद की डेट अब बर्थ है तो हमने पिताजी को बुला के कहा कि देखो भहिया तुमारा बच्चा एड्मिशन के काबिल नहीं है इसलिए कि यहाँ एड्मिशन के लिए एप्रिल इकतीस से पहले क का डेट चाहिए एक फलाना साल हमने बताया जिस सब ऐड्मिशन होता है उससे तीन साल पहले का एप्रिल 31 से पहले का डेट वना चाहिए बच्चे की डेट और माई या जून में है और उसने क्या जवाब देडे अरे Sir, आप पहले बता देते, मैं तो municipality का कारी करता हूँ, यदि आपने पहले बताए होता, तो मैं April 31 के पहले की date of birth certificate आपको लाकर दे देता, मतलब बच्चा पैदा हुआ है जून में, लेकिन admission के लिए 31 के पहले की date चाहिए, तो हाँ हाँ, मैं वैसा certificate आपको लाकर दे देता, कहने का मतलब कि जिस दिन बच्चा पैदा हुआ है, उसका कोई माईना मेरी नजर में नहीं है, सच बोलो या जूट बोलो, बच्चे को admission चाहिए, तो उस हिसाब का paper बनाके मैं ले आओंगा, प्रभु का बच्चन ये याद दिलाता है, कि प्रभु के बच्चों का व्यव बहार इस तरह का नहीं होना चाहिए, यदि बच्चा जूट में पैदा हुआ है, उसके लिए यदि आप April का paper बनवा देते हैं, तो आप जूट बोल रहे हैं, और जिन्दगी भर उस बच्चे से आप जूट बुलवाएंगे, प्रभु का वच्चन बहुत ही लंबे शब् paragraph है, जिसमें ये बात याप दिलाता है, कि मैं और आप जिन्होंने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में grant किया है, मेरी और आप की कानून के सामने क्या स्थिती है, कानून मानना है या नहीं मानना है, काइदे कानूनों का आदर करना है या नहीं करना है, सरकार का आदर क करना है या नहीं करना है और सरकार ने जो नियम बनाये हैं उन नियमों का पालन करना है या नहीं करना है मैं अपनी तरफ से इन बातों को बताऊं उसके बदले हम सीधे सीधे प्रभु के वचन को पढ़कर देखेंगे कि प्रभु का वचन क्या कहता है 13 अध्याय के पहले पत्से हम इस तरह से पढ़ते हैं हर एक व्यक्ति शास की अधिकारियों के अधीन रहे क्योंकि कोई अधिकार ऐसा नहीं जो प्रभू की ओर से ना हो और जो भी अधिकार हैं वे सब प्रभू के ठहराए हुए हैं जब हम एक समाज में जीते हैं तो इस बात को याद रखें कि उस समाज को सुचारू रूप से चलाने के लिए सेकड़ों काईदे कानून होते हैं और इन काईदे कानूनों का पालन करना मेरे आप के लिए बहुत ज़रूरी है एक उदाहरिन के लिए मैं जब विश्व विद्याले से यहां आता हूँ तो वहाँ एक जगए लाल बत्ती हरी बत्ती वगरा है और उस सड़क पर सरकार ने बाकाईदा एक सफेद लाइन डाल रखा है नियम के अनुसार सामने जब लाल बत्ती हो या पीली बत्ती हो आपकी गाड़ी उस सफेद लाइन को स्पर्ष ना करे उसके पहले आप उसे खड़ी करें हरी बत्ती के होने के बाद ही आपके गाड़ी उस सफेद लाइन को क्रॉस करे मैं जब भी आके उस सफेद लाइन के पीछे खड़ा हो जाता हूँ तो अक्सर लोग पीछे आके हॉन पे हॉन देते जाते हैं कि भाईया उसको क्रॉस करके तोड़ा और आगे जाओ आवाज सुनने में बड़ी परिशानी होती है पीछे से हौन पर हौन आ रहे हो लेकिन मेरी जिद है कि नहीं जब तक लाल हरी बत्ती ना आए तब तक भईया आप केतना भी हौन बजाते जाएं मुझे कोई परिशानी नहीं है मुझे कोई टेंशन भी नहीं है टेंशन आपको है जो अपने हौन के उपर खड़े हैं जिससे कि आपकी आवाज मुझे सुनाई दे काइदे कानून सरकार ने यदी बनाए है तो हमको ये बात याद रखनी चाहिए कि प्रभु के वचन के अनुसार प्रभु ने मेरी और आपकी सुरेच्षा के लिए सरकार को नियुक्त किया है और वो सरकार है जो काइदे कानून बनाती है पिछले संडे जब हम काइदे और कानूनों को तोड़ते हैं तो उसका कितना दुखदाई फल होता है ये पिछले हफ़ते मैंने देखा पिछले हफ़ते यहां से सभा के बाद घर पहुँचे रात को नौ बच कर दस मिनित पे मुझे खबर मिली कि मेरे चाचा जन का बहुती भयानक एक्सिडेंट हुआ है और बचने के चांसेस कम है क्या हुआ सडक पर सरकर ने बाकाइदा जेब्रा क्रॉसिंग बना रखा है जेब्रा क्रॉसिंग के उपर जब कोई आत्मी उतर जाता है ट्राफिक लाइट हो तो उस लाइट के इसाब से जेब्रा क्रॉसिंग का उपयोग करना होता है जिस जगे ट्राफिक लाइट नहीं होता है वहाँ पर यही कोई व्यक्ति सडक के किनारे से जेबरा क्रॉसिंग पर उतर कर खड़ा होता है तो जाने वाली हर गाड़ी को अपनी गाड़ी रोक देनी चाहिए जिससे कि वो व्यक्ति जेबरा क्रॉसिंग क्रॉस कर सके क्योंकि अंतर राष्ट्रिय सारे देशों में अंतर राष्ट्रिय रूप से एक विशेश बात जो हम में से कई भारती लोग नहीं जानते वो यह है कि सड़क जनता के लिए है सड़क गाड़ी वालों के लिए नहीं है जब जनता साड़क क्रोस कर रही है तब गाड़ी वाले को चुपचाप शांत खड़े रहना चाहिए भारत में नियम धीरे-धीरे कड़े हो रहे हैं कई राज्यों में यदि जेबरा क्रोसिंग कोई क्रोस कर रहा है उस समय कोई गाड़ी उसको जाकर टच कर ले या जेबरा क्रोसिंग को क्रोस कर ले तो वहाँ क्यामरा उसके चितर को कैड कर लेता है बाकैदा कंप्यूटर में उसका नंबर चला जाता है घर पे फाइन पत्र आ जाता है कि बेटा फाइन भरो और तीन बार जब इस तरह से फाइन भर देता है कोई व्यक्ति तो तीन अपराद के कारेंट तीन महीने या छे महीने के लिए उसका लाइसन्स रद्द हो जाता है इसराइल जैसे देश में जब बच्चे क्रॉस कर रहे होते हैं पुलीस वाले ने सीटी दी बच्चे के क्रॉस करने के लिए और यदि किसी ड्राइवर ने उसका उलंगन किया और इस तरह से तीन बार पकड़ा जाता है तो आज इवन उसका लाइसन्स रद्द हो जाता है पर जिन्दगी पर आप रहो गिरो पड़ो कुछ भी करो आपको लाइसन्स नहीं मिलेगा ये नियम सरकार्तियों बनाती है जनता की सुरेच्चा के लिए उस जनता की सुरेच्चा को कोई आत्मी भूल गया उसके कारण मेरे चाचा जान का बहुत ही बुरी तरह से उनकी दुर गुजरगे कल उनका संसकार हुए कल उनको हमने दफनाया सारा देश उनके अंतिम दरशन के लिए उमड़ पड़ा एक अच्छा डॉक्तर जो दूसरों के साथ बहुत अधिक दया दिखाता है एक ऐसा व्यक्ति जो वो शिशुरोग विशेशग्य थे ऐसा व्यक्ति जिसने दस हजारों परिवारों में खुशी लाई है या खुशी दी है क्योंकि बच्चे को कोई चंगा करता है तो सारा परिवार खुश होता है और ऐसा व्यक्ति जिसने बच्चों के बहुती रेर बहुती दुरलब रोगों को देखते ही पहचान लिया और जिसके लिए इलाज क करके उस बच्चे को एक नए जीवन दिया और उस परिवार को एक नए खुशी दी, उस व्यक्ती का जीवन एक सेकंड के सोवे हिस्से में समाप्त कर दिया गया. क्यों? इसलिए कि किसी व्यक्ती ने काइद हैं कानून का उलंघन किया. प्रभु का वचन इसलिए तो कहता है कि जितने भी अधिकार हैं मतलब अधिकारी लोग जो काईदा और कानून हमारे लिए बनाते हैं उनको प्रभु ने ठहराया आप कहेंगे शास्त्री सराथ कैसी बात कर रहे हैं ये जो शास्त्री अधिकारी जो नियम वगरा बनाते हैं इन में से कोई व्यक्ति मसीही नहीं है प्रभु ये शुकाया शायद दस लोग काईदा कानून बनाते हैं तो उन में से नौ लोग ने तो प्रभु को जाना नहीं है जी हाँ जाना हो या ना जाना हो हर मसीही व्यक्ति इस बात को समझ ले आज जाना हो या ना जाना हो ये संसार प्रभू के नियंटरंड में है और प्रभू ने लोगों को अलग-अलग स्थानों पर नियुक्त किया है जिनके द्वारा हमारा बचाव होता है और इसका रेंट प्रभू का वचन क्लिरली बोलता है कि हम इन अधिकारों का पालन करें आप कहेंगे कि सर आप कैसी बात कर रहे हैं बहुत सारे नियम कानून बहुत ही अन्याई होते हैं सच है मनिश्य जब नियम या कानून बनाता है तो उसमें थोड़ा बहुत अन्याई भी होता है लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि सारे नियम कानून अन्याई से भरे हुए है उदाहरेंट के लिए रेलबे के प्लैटफॉर्म पर जाना हो तो पांच रुपे का प्लैटफॉर्म तिकेट कटवाना होता है आप कहेंगे कैसा अन्याई है हम आद घंटे के लिए प्लैटफॉर्म पर जाते हैं और उसके लिए पांच रुपेया टिकेट कटवाएं क्या आपने कभी सोचा है कि जब रेलगाड़ी आती है तब उस प्लैटफॉर्म पर येदी अंदा दुंद भीड़ हो जान चली जाती है इसलिए अनावश्यक धक्का मुक्की से बचाने के लिए सरकार ने ये नियम बनाया है कि सिर्फ वे ही लोग प्लैटफॉर्म पर जाएं जिनका जाना बहुत जरूरी है और बहुत जरूरी हो तो जेब से 5 रुपेइ खर्च करने में आपको परिशाणी नहीं होगी इसलिए उन्हें ने 5 रुपे का टिकट लगा रखा है जो मेरे बच्पन में 10 पैसे का हुआ करता था फिर 25 पैसे का होगया 50 का होगया 1 रुपेइा हुआ 2 रुपे होगया पाँच रुपेया होगा जल्दी ही वो दस रुपेया हो जाएगा और दस हो गया है क्या अच्छा मैं बहुत दिन से प्लैटफॉम पे नहीं गया दस रुपेया हो गया है ये भाई ने बताया हाँ इसका मतलब है कि सन दो हजार पच्चीस के आसपा सुरों पच्चीस रुपे का हो जाएगा और मेरे जीवन काल में है वो टिकेट शैद पच्चास रुपे का हो जाएगा लेकिन ये क्यों किया जाता है इसके पीछे बहुत ही वेग्यानी कारण है मेरी और आपकी सुरिट्शा के लिए सरकार यह करती है कई लोग कहते हैं नहीं नहीं सरकार अनियाय कर रही है मैं टिकेट नहीं लूँगा आप किसका विरोध कर रहे हैं अगला पत पढ़के देखें तो ये बात आपको स्पष्ट हो जाएगी अगले पत में लिखा है इसलिए जो कोई अधिकार का विरोध करता है वो प्रभू की विधी का विरोध करता है और विरोध करने वाले दंड पाएंगे क्या आपने कभी सोचा है कि यदि आप ट्राफिक के नियमों का उलंगन करते हैं यदि आप रेलवे के नियमों का उलंगन करते हैं, तो नाकेवल ट्राफिक पुलीस पकड़ कर आपको सजा देगी, यदि मानली ये पकड़े गए, तो पकड़ कर नाकेवल बेलोग आपको सजा देंगे, लेकिन प्रभू की संतान होने के कारण, उस नियम के अलंगन के कारण प्रभू की तरफ से भी आपको सजा होगी, मतलब डबल सजा होगी, हमेंसे कई लोग इस बात को नहीं जानते हैं आज से पहले नहीं जानते थे, जब प्रभू के एक बच्चा इस संसार में गलत कारी करता है, तो वो दो प्रकार के कानूनों का उलंगन कर रहा है, एक प्रभू के बनाए हुए देविय कानून का और दो मनिश के बनाए हुए कानून का, मनिश के बनाए हुए कानूनों का जब वो लंगन करता है, तो वो पकड़ा जाता है तो उसको सजा होगी, मैं बार-बार ये क्यों कह रहा हूं कि पकड़ा जाता है तो सजा होगी इसलिए कि वे मनिश्य जिन्होंने नियम और काइदे बनाए हैं वे सर्वेग्यानी नहीं हैं इस कारण कई बार उनको धोखा देकर लाल बत्ती पे भी रोड लोग क्रॉस कर लेते हैं और चूंकि नियम बनाने वाला या पुलीस वाला वहाँ पर हर जगह मौजूद हर समय मौजूद नहीं होता इस कारण हो सकता है आप बच जाएं लेकिन आप एक बात भूल जाते हैं जिस सर्वेश्वर ने इस संसार की रचना की है उस सर्वेश्वर ने इन लोगों को इसलिए उस जगह पर रखा है कि वे हमारी सुरेच्षा के लिए नियम बनाएं और हमारी सुरेच्षा के लिए जब वो नियम बनाते हैं उस नियम को मैं यव आप यदि छोटा से नियम भी हो उसका लंगन करेंगे तो सरवेश्वर से भी हमको सजा मिलेगे इसलिए हर विश्वासी को ये बात अच्छे तरह से याद रखनी चाहिए इस संसार में जितने अधिकार और अधिकारी लोग हैं वे सब वहाँ पर प्रभु की इच्छा से आएं हैं वे लोग परफेक्ट नहीं हैं उनसे कई बार गलती हो जाती है उनमेंसे कई लोग निकम्मे होते हैं योगी नहीं होते इतना ही नहीं उनमेंसे कई लोग बहुत बुरे होते हैं लूट करते हैं घूस लेते हैं लेकिन वे क्या करते हैं ये मेरी आपकी जिम्मेदारी नहीं है इसलिए कि वे ना मेरे ना आपके नौकर है उनको प्रभू ने ठहराया है और यदि वे अपने कारे सही रीती से नहीं करेंगे तो कल को सरकार उनको पकड़ लेगे और सरकार यदि नहीं पकड़ती तो अभी प्रभू देख रहे हैं और उनके जीवन में उससे कोई अनग्रह नहीं होगा, मैं ऐसे कई सरकारी लोगों को जानता हूँ, डॉक्टरों को, पुलीस वालों को, सरकारी दफ्तरों में काम करने वाले को, जो बिना घूस लिए जिनका हाथ कलम तक नहीं जाता है, मान लीजे आप उनके पास जाके कहते हैं कि सर, ये मेरा एप्लिकेशन है, इस जरा साइन कर दीजिए, तो ये पेन उनके जेब से निकल कर कागस तक जाए, उसके लिए पहले उनकी मुठी गरम करने पड़ती है, और यदि आपको ये बात समझ में नहीं आ रही है, कि साहब के हाथ तब ही चलते हैं, जब उसको गरम किया जाए, या उसके एनर्जी दी जाए, तो साहब कहते हैं, जाके उस चपरासी से मिलाओ, जब आप उस चपरासी से जाके कहते हैं, भाईया मेरा एक सिगनेचर साहब नहीं कर रहे है, कह रहे थे कि तुम से मिलाओ, तो वो कहता, अरे सर, आप शायद इस देश में, इस दफ्तर में पहली बार आएं हैं, सा पिते का नोट रख दो और जब आप कहते हैं कि भाईया ये तो करते हुए मुझे शरम आती है तो वो कहते है कि आप हमको दे जाएए मैं साहब को मुंडी हिला के बता दूँगा तो साहब समझ जाएंगे कि आपकी एनरजी हमारी जेम में आ गई है और साहब तुरंत साहिन कर देंगे ऐसा होता है ऐसा होता है ऐसे पचासों लोग मैंने देखे हैं मेरे स्वयम के विद्यार्थियों में कईयों के माबाप इस तरह के लोग थे लेकिन अब मैं तो सीनियर सिटिजन हो गया हूँ चार दिन पहले 64 क्रॉस कर गया तो अब जिन्दगी इतनी देख ली है कि मैं मेरे जवान भाई और बेहनों को ये बात गयारंटी से बता सकता हूँ कि चाहे मसीही हो या गयर मसीही हो जो आदमे गयर कानुनी काम करता है वो 10 या 20 या 30 साल के लिए ऐसा हमको लगता है कि वा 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 खूब माल है और मलाईखा रहे हैं साहब लेकिन उनके जीवन में जो होता है 10, 20 या 30 साल के बाद वो देख के हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं एक उदाहरंड मैं आपको बताना चाहता हूँ मैंने आपको बताया कि मैंने एक स्कूल से अपना जीवन अपना टीचिंग जीवन चालू किया था उस स्कूल में एक बहुती सुंदर आकरशक और बुद्धिमती लड़की थी और उसका टौप आना निश्चित था उसके पिताजी एक बहुत ही पहुँचे हुए सरकारी डॉक्टर थे बिना घूस लिए उनकी कलम आगे नहीं बढ़ती थी और यदि आप घूस दे दो तो कलम ना केवल आगे बढ़ जाती थी यदि आप परियाप्त घूस दो तो वो काले को सफेद और सफेद को काला करके आपको सेर्टिफिकेट दे देते थे वो बच्ची धीरे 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 कोई कारण कोई भी नहीं डून पाया धीरे धीरे मानसिक रूप से विट्षिप्त होने लगी और जब वो 11 में पहुँची जब मैं पढ़ाता था तब मंदीप्रदेश में सिर्फ 11 क्लास होते थे जब वो 11 में पहुँच गई तो इतना जादा उसका संतुलिन बिगड़ गया कि प्रैक्टिकल का एक्जाम दे उसको समझ में नहीं हमने कहा कि बेटा तुमारे सामने फलाना एक्विप्मेंट रखा है उसको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करे उस जमाने में हम अध्यापक लोग जो इंटर्नल है थोड़ा बहुत अपने बच्चों को पुश दे दिया करते थे मतलब फेल को हम पास त चोड़ा सा उसको गडवड हो रहा है तो उसको हलके से एक पुश दे देते थे तो मैंने अपने लैब असिस्टन से का कि अरे भाया वो बेचारी बड़ी इंटेलिजेंट है और आज उसको समझ में नहीं आ रहा कि उसके सामने क्या रखा हुआ है तुम जाके थोड़ी सी म नहीं है आप उसके उपर विशेश कृपा दृष्टी रखें उन्हेंने का कि सर आप से ज्यादा कौन समझ सकता है वो आपकी बच्ची है और हम यहां किसी को फेल करने के लिए नहीं आये हैं हम तो चाहते हैं कि हर बच्चे को उचित नंबर मिले इसलिए उस बच्ची को आप सही रीती से मदद पहुचा दीजे जिससे कि वो अपनी योग्यता के हिसाब से इस एक्जाम को दे दे तो हमने एक्स्टरनल को पटाया हमने लैब असिस्टन से का कि जाके उसकी जरा मदद करो अगल बगल में जो विद्यारती थे उन सब से मैंने का कि खबरदार उसक उनको कोई मतलब नहीं सारे इंतिजाम किया लेकिन आधे एक्जाम के बाद वो बच्ची उस क्लास को छोड़ कर चली गई उसका मानसिक संतुलन इतना ज़्यादा बिगड़ चुका था कि उस साल उसने एक्जाम नहीं दिया परिवार वाले उसको मनोवेग्यानिक के पास जाते हैं तो उनका आपमान होता है इसलिए घर बैठा के उन्होंने इलाज करवाया तमाम सारे नीम हकीम बुलवाये कोई फाइदा नहीं हुआ करोडों रुपे की आए उसके पिताजी ने इल्ली गली सफेद को काला काले को सफेद करके बनाया क्या फाइदा हुआ मेरा या आपका बुद्धिमान बेटा या बेटी यदि उसका जीवन हमसे खो जाता है नश्ट हो जाता है क्या फाइदा मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ मेरे प्रिये भाई और बेहनों प्रभु के किसी भी बच्चे को नियम और कानूनों को तोड़ना नहीं चाहिए मेरी खुद की मंडली या जिस सत्संग में मैं नियमित रूप से जाता था उसमें एक बहुत ही ऊंचे दरजे के सरकारी अफसर थे बहुत ही हाई लेवल की हस्ती थी और सरकार के करोड़ो रुपे का माल उनके गोदाम से एक दिन बाहर अंदर होता था करोड़ो रुपे का माल प्रती दिन तो माल जब अंदर बाहर होता था तो उसमें से थोड़ा उनका जो मकान बन रहा था उस प्लोट में पहुँच जाता था फाइनली उन्होंने वहाँ एक बहुती बड़ा महल खड़ा कर दिया और मैं सुन रहा था मेरी मंडली के मुखिये से बोला कि इतनों बड़ा महल जो मैंने खड़ा किया है इसमें एक इंट भी मैंने नहीं खरीदा है प्रभु का वचन एक बात याद दिलाता है सावधान रहो कोई भी व्यक्ति प्रभु को धोका नहीं दे सकता है मनिश्य जो बोएगा वो काटेगा मेरे सामने वो अंकल बुरी तरह से पीड़ी थोकर उन दिनों आज के समन दवाई नहीं होती थी आज के समन पेन किलर दर्द नियंतरण के लिए दवाई नहीं होती थी मैं 1960 वगरा की बात बता रहा हूँ दर्द से रो रो कर कैंसर से उनने अपने जीवन त्याग दिया पत्नी मानसिक रूप से विट्रिप्त हो गई एक लड़का था वो हत्यारा बन गया तीन लड़कियां थी उसमें से एक पागल हो गई दो पता नहीं विकारियों के साथ भाग गई उस समाज में सबसे उननत एक अफसर के परिवार की बात बता रहा हूँ जो एक मसीही था जो प्रभु एशू का बच्चा था जो मंडली में नियमित रूप से आता था जिसके बच्चे हमारे साथ सेंडे स्कूल में पढ़ते थे चोरी करने में सरकार का माल चोरी करने में उनका कॉंशियंस उनका विवेक हिच किचाया नहीं नाकेवल उन्हें ने ने चोरी की हिंदी में कहते हैं चोरी और सीना जोरी नाकेवल उन्हें ने चोरी की बड़े घंवंट के साथ चर्च के मुखिये को बच्चे खड़े हुए हैं मेरे समान सुन रहे हैं उनके सामने बोला कि मैंने सरकार को करोड़ो रुपे का चूना लगाया और इतना बड़ा महल बनाया क्या फाइदा हुआ वे उस महल में नहीं रह पाए उनका परिवार नहीं रह पाया उनके परिवार का नामो निशन मिट गया प्रभू का वच्चन ये बात याद दिलाता है जो कोई अधिकार का विरोध करता है वो परमेश्वर की वो प्रभू की विधी का विरोध करता है और वो प्रभू की विधी का सामना करता है और जो भी व्यक्ती प्रभू का विरोध करता है वे दंड पाएंगे आगे लिखा हुआ है यदि तुम अधिकारियों से निडर रहना चाते हो अच्छा काम करो चौथा पद मैं फिर से याद दिलाना चाहता हूँ पढ़कर सुनिये क्योंकि वह तेरी भलाई के लिए प्रभू का सेवक है कौन? आप कहेंगे कि अरे शास्त्री सर कैसी वाग कर रहे हैं मेरे आसपास तो तमाम सरकारी दफ्तर है जिन से मेरा बहुत काम पढ़ता है महां तो प्रभू इश्व का कोई अनियाई नहीं है अनियाई हो या ना हो इस सारे विश्व का नियंत्रण प्रभू के हाथ में है और इस विश्व के नियंत्रण के लिए प्रभू ने जिन लोगों को रखा है या जो लोग करते हैं वे लोग उस सत्ता में प्रभू के कारण आए हैं और ये प्रभू चाहते हैं कि हम उनकी आग्या का उलंगन ना करें जैसा मैंने बताया उन मेंसे कई लोग उस पद पर बैटने की योगी नहीं है लेकिन ये जाँचना आपकी जम्मेदारी नहीं है कई लोग अनियाई है ये जाँचना आपकी जम्मेदारी नहीं है नियम और काईदों का पालन करना ये मेरे आपके लिए जिरूरी है ठीक है? सात्वे पद के आखर में मसीही के लिए ए प्रभु इशु के अनियाई के लिए जो बेसिक प्रिंसिपल है वो सात्वे पद के आखर में दिया है वहां लिखा है जिससे डरना चाहिए उससे डरो जिसका आदर करना चाहिए उसका आदर करो इसके ठीक पहले पुराना हिंदी ट्रांसलेशन इसलिए शायद आपको थोड़ी सी परिशानी होगी सात्य पत्त के शुरू में लिखा है इसलिए हर एक का हक चुकाय करो जिसे कर चाहिए उसे कर दो, जिसे महसूल चाहिए उसे महसूल दो कर और महसूल एक ऐसे वर्ड्स हैं, जिसका उपयोग आजकल होता नहीं है तो आदिनिक भाष्षा में मैं उसका अनुवात करके बताता हूँ जिसको टैक्स देना है उसको टैक्स दो ये प्रभू का वचन कहता है जब हम दुकान में जाते हैं, कहते हैं कि भाईया हमारे घर में शादी होने वाली है और इसलिए हम एक स्टील के अलमारी खरीदना चाहते हैं अलमारी दिखाईए तो आपको ले जाके बताता है कि देखिए ये देशी माल है, ये पांच हजार का है और ये कंपनी का माल है, ये 10,000 का है और ये नामी गिरामी कंपनी का है, ये 20,000 का है तो आप कहते हैं कि भाईया, शादी में वैसी भी बहुत पैसे उठ रहे हैं और ये दिखिए कुछ सस्ता कर दो, तो आपकी बड़ी महरबाय नहीं होगी तो वो कहता है, ये 20,000 की जो अलमारी है इसको ये आपको पकी रसीद चाहिए, तो टैक्स के साथ 24,000 का पड़ेगा और ये आपको रसीद नहीं चाहिए, तो हम आपको 20,000 में दे देंगे आपका 4,000 का फाइदा करवा दिया और ये जो देशी अलमारी जो 5,000 का है यदि आपको इसकी पकी रसीद चाहिए, तो 5,500 रुपे का पड़ेगा बिना रसीद के आप ले जाएंगे, तो हम आपको 5,000 का दे देंगे तो आप कहते हैं, भईया हम बिना रसीद के ले लेंगे, 5,000 से थोड़ा सा और कम कर दो तो दुकानदार सूचता है कि कैश मुझे हाथ में मिल जाएगा, मुझे कहीं हिसाथ नहीं देना पड़ेगा तो हो कहता, अच्छा, आप 4,800 का ले जाएए कुल मिला के आपको 700 रुपे का फायदा हुआ, 5,000 की अलमाईरी पे आपको 700 रुपे का फायदा हुआ, आप बड़े खुश होगे लेकिन इस बात को आप भूल गए, कि प्रभू का वचन कहता है कि जहाँ टैक्स देना है, वहाँ टैक्स दो और एदी आप टैक्स नहीं देते, तो वहाँ तो सरकार की आखें नहीं है, सरकार टैक्स चोरी के लिए आपको सजा नहीं दे पाती, क्योंकि दुकांदार भी चोरी कर रहे हैं, आप भी चोरी कर रहे हैं, दुकांदार आप के बारे में, आप दुकांदार के बारे में, कि आप कहेंगे शास्त्री सर मैं गरीब हूँ, मेरी लिए 700 रुपे बहुत बड़ी चीज है, मैं आप से दो बात कहना चाहता हूँ, पहली बात अमीर हो ये गरीब हो, चोरी प्रभु के सामने चोरी है, दूसरी बात, पैसे के इंतजाम कौन करता है, प्रभु करते हैं, अमीर ह ये अगरी, उसको कितना चाहिए ये प्रभु जानते हैं, और यदि प्रभु ने आपको सिर्फ इतना दिया है, कि आप ईवन पांच हजार के अलमारी नहीं खरीद सकते, तो प्रभु ने आपको जिन सीमाओं में रखा है, उन सीमाओं में जीना आपको सीखना पड़ेगा प्रभु ने जो सीमा रखी है, उस सीमा के अंदर जीना हमको सीखना पड़ेगा नहीं सीखेंगे, तो क्या होगा, हम चोरी करने लगेंगे, उसके समान जीना चाहेंगे, उसके समान जीने के लिए पैसे नहीं है, इसलिए हम चोरी करने लगेंगे उसके समान दूसरों को जी कर बता दिया लेकिन प्रभू हमारे प्रती हमारे विरुत क्रोधित हो गए इस बात को हम भूल जाते हैं और याद रखें प्रभू का कौप या क्रोध यदि हम अपने उपर लाते हैं तो वो जीवन बरबाद हो जाएगा चाहे एक अफसर सरकार के बहुत बड़े गोदाम से करोड़ों रुपे की चोरी कर रहा हो या मैं और आप उस दुकान में जाकर माल खरीटते समय टैक्स दिये बिना चाहे हम सतर रुपे की चोरी कर रहे हो प्रभू के सामने चोरी चोरी है प्रभू का बच्चा गलत कारी करता है तो वह गलत है इस बात को समझने के लिए प्रभू हम सब की मदद करें आज हमने जो बात सुनी उसका साराँच में एक बार फिर से बता दू इस सारी दुनिया का ultimate नियंतरण प्रभू के हाथ में है दुनिया में अमन, चैन, शांती हो उसके लिए प्रभू ने सारी दुनिया में सरकार रखे हैं सरकारों में बहुत सारी सरकारे गलत कारी करती हैं अत्याचार करती हैं प्रभू सब देख रहे हैं उनको जो सजा मिलनी है प्रभू देंगे ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी नहीं है लेकिन ये सारे नियम कानून प्रभू ने इसलिए रखे हैं कि दुनिया में अमन चैन हो शांती हो प्रभू के बच्चे होने के कारण मेरी और आपकी जिम्मेदारी है कि हर नियम और कानू का पालन करें नियम और कानून का विरोध ना करें करें तो यदि हम पकड लिये जाते हैं तो सरकार हमको सजा देंगी ना पकड़े जाते हैं मनिश्यों के द्वारा ना पकड़े जाएं तो अभी प्रभू की नजर हमारे उपर है और यदि हम नियम या कानून तोड़ते हैं तो प्रभु हमसे प्रसन्य नहीं होंगे और यदि प्रभु हमसे प्रसन्य नहीं होंगे तो हमारे जीवन का क्या हाल होगा ये हम सब जानते हैं क्लोसिंग से पहले एक बात और मैं बोलना चाहता हूं संसार के स्रिष्टा वो अनाद यानंत प्रभु जो मुझे से और आप से इतना प्रेम करते हैं वे मुझे और आप को सदा सरवदा के लिए अपने पास लेजाना चाहते हैं हम सब जानते हैं कि मनिश के लिए एक बार मरना और उसके बाद नयाय होना नियुक्त है मैंने इस हफते इसे अपने आँखों से देखा मेरे चाचा जिनकी उमर कोई अधिक नहीं थी जो स्वस्त थे पृष्ट पुष्ट थे जिनोंने दस हजारों परिवारों में बच्चों को एक नया जीवन दिया था उस चाचा का मृत शरीर और एक्सिडन्ट के बाद जो मृत शरीर अपने हाथ में मिलता है उसके बारे में जरा सूचें उसको हम उनके जो भांजे भतीजे थे हम लोग ने जब चाचा का शरीर अपने हाथ में उठाया तो हमारा मन हाहा कार कर गया क्यों अब कोई व्यक्ति उनको दुबारा वो जीवन नहीं दे सकता तब मुझे एक बात और ये बात फिर से याद आई मनिश के लिए एक बार मरना आविश्य है ये तो बहुत बड़े पहुँचे हुए डॉक्टर थे उनकी चिकितसा के लिए एक से एक बड़े डॉक्टर वहाँ पर आए नहीं मनिश के लिए एक बार मरना नियुक्त है मेरे प्रिये भाईयों और बहनों जो आज प्रभु की वानी सुन रहे हैं उन सब से मेरा अनुरोध है इस बात को ना भूलें मनिश के लिए एक बार मरना नियुक्त है एक चंड भर पहले यदि मेरे चाचा को ये बात मालूम होती कि एक गाड़ी तेजी से आ रही है तो वे वहाँ से हट गए होते नहीं मालूम थी ये बात उनको आपको क्या लगता है कि कल जब मुझे और आपको संसार छोड़ना होगा तब वो बाकाइदा महीने बर का नोटिस आएगा कि शास्त्री तुमको ये सूचित किया जाता है कि मई 13 को तुमारे आंतिम दिन है उसके पहले अपना सारे इंतिजाम कर लो नहीं मृत्यू हर व्यक्ति के लिए निश्चित है लेकिन वो सूच न दिये बिना आती है इस कारण आज यहां जितने भाई बहन प्रभू की वाणी सुन रहे हैं उनसे मेरा अनिरोध है कि मेरे प्रिये भाई यदि आपने आज तक प्रभू ईश्चित को मुक्ति दाता के रूप में ग्रहन नहीं किया है आप अपने जीवन के साथ खिलवाड कर रहे हैं मनिश के लिए एक बार मृत्यू और उसके बाद न्याय होना नियुक्त है कहीं ऐसा नहो कि प्रभू को मुक्ति दाता के रूप में पाने से पहले ही आप इस संसार को छोड़ जाएं आईए प्रार्थन करें